दोस्तों, राजस्थान के अंदर टेक्निकल डिपार्टमेंट्स में एक बड़ी भर्ती का अनाउंसमेंट हाल ही में राजस्थान के RPSC डिपार्टमेंट्स के द्वारा कर दिया गया है। हालांकि हम बात करें इस वैकेंसीज को लेके तो कम्प्लीटली ये टेक्निकल पोस्ट है, जिसमें Assistant Engineer ये वैकेंसीज का नाम है, जिसमें टोटल हम बात करें तो 1014 टोटल पदों के ऊपर वैकेंसी जो है इसका आयोजन RPSC के द्वारा करवाया जाएगा। ये वैकेंसी जो रहेगी वो सिविल ब्रांच और इलेक्ट्रिकल ब्रांच और मैकेनिकल ब्रांच वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास में सिंपल बीटेक यहाँ पे कर रखी है सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल ब्रांच से। वो कैंडिडेट इस एप्लीकेशन फॉर्म्स को 1014 पदों के ऊपर ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो भर सकते हैं। तो हम बात करेंगे इस वीडियोस में सारी कंप्लीट किस प्रकार से आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, क्या आपके पास में क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कैटेगरीज के अकॉर्डिंग वैकेंसीज कितनी है, लास्ट डेट क्या है, एग्जामिनेशन का सिलेबस क्या रहेगा, पैटर्न क्या रहेगा, उसके बाद में एग्जाम डेट को लेके बात करेंगे, साथ ही आपको बात करेंगे एज लिमिट्स को लेके, और उसके बाद में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो बात करेंगे हम उसकी प्रिपरेशन को लेके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियोज़ को। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं टोटल हम बात कर रहे हैं 1014 पदों के ऊपर Assistant Engineer जो कि RPSC के द्वारा वैकेंसी निकाली जाती है, उसका Notification हाल ही में जारी कर दिया गया है। ये Notification आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं यहाँ पे 1014 पदों के ऊपर Assistant Engineer के कैटेगरीज के अकॉर्डिंग। सबसे पहले आप डिपार्टमेंट देख पा रहे हैं पीएचडी के अंदर आईएन की वैकेंसी जो है सिविल डिपार्टमेंट से यानी सिविल ब्रांच से टोटल 365 जो है पदों के ऊपर निकाली गई हैं। इसमें जनरल के टोटल पद यहाँ पे रहेंगे 87, उसके बाद में एससी कैटेगरीज के 40 रहेंगे, एसटी में आपका 31 रहेंगे, ओबीसी में 59, एमबीसी में 13 रहेंगे और ईडब्ल्यूएस में टोटल 26 पदों के ऊपर ये जो रहेगी वैकेंसी। पीएचडी के अंदर यहाँ पे मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हम बात करें 101 टोटल वैकेंसीज रहेंगी। इसमें आपकी जनरल कैटेगरी से 40 रहेंगी, फोर, सॉरी 14 रहेंगी और एससी कैटेगरी से 18 रहेंगी, एसटी कैटेगरी से 10 रहेंगी, ओबीसी से टोटल आपकी 18 रहेंगी, एमबीसी से 3 रहेंगी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से 7 रहेंगी। इसी प्रकार से पीएचडी डिपार्टमेंट्स में सिविल ब्रांच के लिए 125 पदों के ऊपर वैकेंसी जो रहेगी उसमें जनरल 29, 29 है। इस प्रकार से आप लोग अपनी कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे वैकेंसीज का कैटेगराइजेशन देख सकते हो। साथ ही P W D depart, P W D departments में आई एन के जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच है उसके लिए टोटल 20 वैकेंसी है। डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट्स को लेके हम बात करें जिसमें आई एन यहाँ पे सिविल ब्रांच से 156 टोटल वैकेंसी है। डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट से बात करें टोटल 7 वैकेंसी है जो कि मैकेनिकल वाले भर सकते हैं। पंचायती राज डिपार्टमेंट आई एन की बात करें जिसमें सिर्फ जो सिविल और एग्रीकल्चर ब्रांच वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। टोटल इसमें 240 वैकेंसी हैं। उस तो हमारे पास में टोटल आप देख सकते हो 7 डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ब्रांच के अकॉर्डिंग जो सिविल ब्रांच के या फिर मैकेनिकल ब्रांच के हैं या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच के हैं या फिर आप कहें कि एग्रीकल्चर ब्रांच के हैं, तो उनके अंदर जो वैकेंसी आई एन की थी वो मैंने आपको यहाँ पे समझा दी है। आप अपनी कैटेगरीज के अकॉर्डिंग यहाँ पे और भी इसको डिटेल से देख सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट यहाँ पे हमारे सेक्शन को लेके। नेक्स्ट हमारे सेक्शन को बात करेंगे हमारे पास में क्वालिफिकेशन को लेके। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये क्वालिफिकेशन के कॉलम्स आपको दे रखे हैं।
सबसे पहले आप देख सकते हैं बी आपके पास में होना चाहिए, यानी कि बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री आपके, यानी आप कह सकते हो बीटेक की डिग्री आपके पास में होनी चाहिए, चाहे मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, या फिर आप कहें तो आपका सिविल ब्रांच हो, उसके बाद में एग्रीकल्चर ब्रांच हो। तो इनमें आपके पास में सिंपल आपके पास में जो ग्रेजुएशन है वो आपका बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग यानी कि बीटेक आपके पास में होना चाहिए। उसके बाद में आपके पास में सिंपल आपका हिंदी नॉलेज होना चाहिए। तो कुल मिला के आपके पास में बी टेक की डिग्री होनी चाहिए, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, एग्रीकल्चर किसी भी ब्रांच से होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं वेतन को लेके, सैलरीज को लेके काफ़ी शानदार सैलरी है। एल फोर्टीन लेवल जो है इसमें दिया जाएगा, चौवन सौ पे ग्रेड होगा। उसके बाद में आपका जो है प्रोविज़न पीरियड के बाद में आपकी सैलरीज का इंक्रीमेंट हो जाएगा। एज रिलैक्सेशन की बात करें, 21 से 40 साल वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में कैटेगरीज के अकॉर्डिंग जो कंस्ट्रक्शन है वो आपको दिया जाएगा। आप, आप देखें यहाँ पे कंस्ट्रक्शन को लेके पाँच साल का कंस्ट्रक्शन आपका ओबीसी का रहेगा। उसके बाद में S C S T categories के लिए टेन ईयर्स रहेगा। उसके बाद में वुमेंस के लिए आपके पास में रहेगा फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन, ठीक है। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद में हमारे पास में एज रिलैक्सेशन के पॉइंट्स को हमने क्लियर कर लिया। नेक्स्ट पॉइंट को लेके बात करेंगे सिलेक्शन को लेके। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं चयन प्रक्रिया इसमें सिंपल रहेगी। आपको कैंडिडेट को कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के माध्यम से इसको एग्जामिनेशन पास करना होगा और साक्षात्कार यानी आपके इंटरव्यूज़ भी RPSC के द्वारा लिया जाएंगे। इंटरव्यू और आपके मेंस जो एग्जाम्स होंगे उसके आधार पे आपको मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो ध्यान रहे इसमें इंटरव्यू भी यहाँ पे रहेगा। उसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट परीक्षा योजना पाठ्यक्रम को लेके, सिलेबस को लेके हम बात करें, सिलेबस आपका RPSC की मेन ऑफिशियल वेबसाइट्स पे यहाँ पे जल्द यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद में इसका पैटर्न जो रहेगा वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका एमसीक्यू बेस्ड यहाँ पे पैटर्न रहने वाला है। उसके बाद में हमारे पास में एग्जामिनेशन के सेंटर को लेके और मंथ को लेके इसकी भी यहाँ पे जो अनाउंसमेंट है RPSC के द्वारा अपनी ऑफिशियल वेबसाइट्स पे कर देंगे। उसके बाद में नेक्स्ट है आवेदन अवधि को लेके, लास्ट डेट एप्लीकेशन फॉर्म्स को लेके बात करें, चौदह अगस्त से ये एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे और उसके बाद में आप लोग यहाँ पे 12 सितंबर तक इस एप्लीकेशन फॉर्म्स को भर सकते हो। यानी कि चौदह अक्टूबर सॉरी चौदह अगस्त से लेके और 12 सितंबर के बीच में इस एप्लीकेशन फॉर्म्स को भर सकते हो। यहाँ से आप देख सकते हो कि लास्ट डेट आपकी दे रखी है सितंबर अगस्त से लेके सितंबर के बीच में। ध्यान रहे आप 12 सितंबर आपकी लास्ट डेट है, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आप कैसे भरेंगे। सिंपल आप अपनी एस ओ आई डीज़ के माध्यम से इस एप्लीकेशन फॉर्म्स को भर सकते हैं जो कि आपने पहले से बना रखी होगी। उसके बाद में हमारे पास में है उसको फ़ीस को लेके, देखिए ओबीसी कैटेगरी से जो कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पे चार सौ रुपये देने होंगे। अगर जो कैंडिडेट जनरल के हैं उनको छः सौ रुपये देने होंगे और जो कैंडिडेट दिव्यांगजन हैं उनको चार सौ रुपये देने होंगे। ध्यान रहे जिन कैंडिडेट ने पहले से O T R form application को अप्लाई कर रखा है यानी ओ टी आर भर रखा है, तो वन टाइम आपका जो पेमेंट है इससे एप्लीकेशन फॉर्म्स को दिया जाएगा। उसके बाद में आप कोई भी राजस्थान के जितने भी एग्जामिनेशन फिल करेंगे ओ टी आर के माध्यम से, तो आपको वो बाकी जितने भी एप्लीकेशन होंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट आप भर सकते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास में स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन को लेके है। अगर हम बात करें, हाँ, इसमें जो स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस आप इसको कह सकते हो, Assistant Engineer जिसमें आता है, तो इसके लिए आपके पास में पहला प्री और मेंस दो पैटर्न के एग्जामिनेशन रहेंगे। प्री एग्जामिनेशन आपका जो रहेगा वो कम्प्लीटली टू पार्ट्स में डिवाइड रहेगा, जिसमें पोर्शन ए और बी पोर्शन इसमें रहेंगे। यहाँ से आप देख सकते हो। सबसे पहले सेक्शन ए को लेके हम बात करते हैं। सेक्शन ए में आपके पास में कंपलसरी पेपर होंगे, जिसमें जीके का होगा, जनरल साइंस का होगा और आपका जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान होगा और ज्योग्राफी, इकोनॉमी, कल्चर से संबंधित टोटल 200 मार्क्स का होगा। दो, दो घंटे आपको दिए जाएंगे। सेक्शन बी को लेके हम बात करें, जिसमें आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा, जो भी आपके पास में इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, एग्रीकल्चर जो भी है। प्रत्येक सेक्शन में आपको 200 जो मार्क्स का होगा और 2 घंटे इसके लिए आपको दिए जाएंगे। मेंस एग्जामिनेशन को लेके बात करें, मेंस एग्जामिनेशन में आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो written examination consist of the following conventional type, यानी आपके पास में जो रिटन एग्जामिनेशन होगा वो कन्वेक्शनल टाइप का होगा। एक candidate must take the compulsory subject, जो भी उसके पास में एक जो कंपलसरी सब्जेक्ट है उसके दो पेपर्स के अलावा जो हैं वो आपको देने होंगे। पेपर फर्स्ट में हम बात करें हिंदी होगा कंपलसरी सब्जेक्ट में और 100 नंबर का होगा। उसके बाद में हम बात करें पेपर सेकंड को लेके सोशल एस्पेक्ट ऑफ इंजीनियरिंग का रहेगा, जो कि 100 नंबर का रहेगा। इसमें आप आप आपके पास में जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है, जो कि अगर आपके पास में कोई भी सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रिकल है, सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, एग्रीकल्चर है, तो इनमें कोई भी आपके पास में चारों ब्रांच में से कोई भी ब्रांच एक है तो आपको 200 नंबर का पेपर जो है वो आपका कन्वेक्शनल टाइप का होगा। पर्सनालिटी एंड वॉइस वॉइस जो एग्जामिनेशन है उसमें आपको 40% जो है आपका एग्रीगेट इसमें जो कमीशंस के द्वारा 72 मार्क्स आपको कैरी करने होंगे। तो आप देख सकते हो ये एग्ज़ाम जो आपका इंटरव्यू का प्रोसेस है। उसके बाद में हमारे पास में नेक्स्ट इसमें जो आपके लायक जो इन्फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म्स के जो डॉक्यूमेंटेशन है, यानी जिस कैटेगरी से आप लोग भर रहे हो, ओबीसी से भर रहे हो, एसटी से भर रहे हो, या फिर आप कह सकते हो कि एससी से भर रहे हो, तो आपके पास में जो है डॉक्यूमेंटेशन आपको एकदम लेटेस्ट होने चाहिए। आपके कैटेगरीज का ओबीसी सर्टिफिकेट बिल्कुल लेटेस्ट आपका बनवाना होगा। तो दोस्तों ये हमारे पास में RPSC के द्वारा निकाली गई Assistant Engineer 1014 पदों के ऊपर बड़ी भर्ती थी, जो कि टेक्निकल डिपार्टमेंट्स में आपका mechanical, electrical, civil, agriculture branch वाले इस एप्लीकेशन फॉर्म्स को इस पदों पे ऑनलाइन एप्लीकेशन भर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कन्फ्यूजन, क्वेरीज आपके माइंड में दिए गए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।